हाई फ्रेंट्स थैंक्यू फो वाचिंग मैं अनिल की कुमार इंप्रिंट एनल्पी मास्ट लाइफ पोच आज आपका स्वागत करता हूं दोस्तों पिछली वीडियो में हमने सीखा कि पोजिटिव सेल्फ इमेज किस तरह हमें हेल्प करती है और सेल्फ इमेज को किस तरह से हम इवेलवेट करते हैं किन-किन हिश्चों में कौन-कौन से आस्पेक्ट कौन-कौन से डाइमेंशन उसको असर करते हैं और उन पे हमने detail में discuss किया आज हम discuss करने वाले हैं कि किस तरह अपनी distorted self image को बढ़ा कर सकते हैं तो इसके लिए आप बने रहेगा वीडियो के अंत तक यदि आप इस चैनल पर नए हैं इस YouTube चैनल को subscribe कीजिएगा और bell icon को जरू दवाएगा तकि latest videos आप तक पहुंचती रहें चलिएगा शुरुआत करते हैं दोस्तो जैसा कि हमने पहली videos में discuss किया था कि self image आपके अपने बारे में जो thoughts हैं आप अपने आपको कितना वर्थी समझते हैं आप अपने आपको कितनी value देते हैं इस life में उससे related आपकी self image होती है वो self image distort होती है time to time आपके सामने जो tag लगाई जाते हैं आपको जो level दिये जाते हैं parents, teachers के दोरा कि आप किसी भी काम में asphalt होते हैं वो पैमाना आपको हर रोज set करता चला जाता है और आपके limits आपके अंदर में set करता चला जाता है तो वुस limit को कैसे तोड़े कैसे हम उस limit से बाहर आएं जब व्यक्ति अपने आपको ही वर्थी नहीं समझता तो फिर वो आगे बढ़ने में उतना सक्सम नहीं होता तो उन चीजों को कैसे ठीक करना है वो माज आपके साथ सेर करने वाला हूँ आपको पता है कि मैं Neuralinguistic Programmer हूँ और मैं NLP यानि Mind Science पे काम करता हूँ और मैं इसके live seminars और workshops लेता हूँ और मेरे online course भी इस चीज़ पे available है यदि आपको फिर उसको detail में जानना है तो आप description में जाकर मेरे online course को भी जोइन कर सकते हूँ जिसमें हर चीज, हर aspect को बड़ी detail में समझाया हूँ है चलिए आगे बढ़ते हैं और आपके topic को cover करते हैं यदि आपकी self image distorted है तो self image बनाने के लिए आपको अपने self talk यानि अपने आप से आप कैसे बात करते हो उस चीज को आपको कुछ शमय के लिए observe करना होगा और आप पाऊगे कि आप ही अपने आपको बहुत सी negative feeding दे रहे हो और उन feelings को challenge करना होगा आपने उन feelings को filter करना होगा अच्छी feelings आप लेते रहें और negative feelings को आप बाहर कर दें तो पहला काम तो यही होगा कि आपको आपका observer बनना होगा आप अपने आप से किस language में बात करते हो किस तरहें से बात करते हो जो negative thoughts और जो negative feelings आप अपने अंदर लेते हो उनको आपने filter लगाना होगा पहला काम होगा filter लगाना दूसरा काम होगा कि आपने लिए एक self affirmation यानि कि अस बहतरी positive self talks आपको start करनी होगी सुबह और शाम आप अपने आप से बात करें कि हाँ I am worthy enough I love myself आपको अपने आप से प्यार करना होगा और वो self talk आप अपने लिए create करें लिखें एक बार 20, 30, 40 जितनी भी self talk लिख सकते हैं उनके आगे I am लगाएं और I am के साथ में वो चीज़ें आप फीड करें अगर आपको वो affirmations नहीं मिल पाती हैं आप create नहीं कर पाते हो आप उपर links में जाके देखोगे आपको उपर links में मिलेगी मेरे दवारा पहले डाली गई affirmations की वीडियो आप उस वीडियो को observe कर सकते हो शुबह और शाम दोनों समय पांस-पांस मिनिट अपने आपको affirm कर सकते हो positive talk दे सकते हो जिससे कि आप अपनी self image को grow करेंगे next है कि आप अपने आपको कुछ significant works में busy करें कुछ special कामों में लगाएं जहां पर आपको एक वहचान मिले आपको एक आतम संतूष्टी मिले writing में, poetry में, painting में और कोई भी creative काम जिसमें आप अपने आपको involve कर सकते हैं जिसमें आपको जब करने के बाद में satisfaction मिले आज मैंने ये किया नए skills सीखिए, नए course join कीजिए और नए pattern से अपने mind को prepare कीजिए आज तक आपने बहुत कुछ पढ़ा है आप किसी भी एक particular subject में आप best हो सकते हैं लेकिन क्या आप अपने mind को handle करना जानते हैं तो अपने mind से related course कीजिए meditation कीजिए किसी भी significance का work में आपको busy कीजिए जिससे आपकी अपनी self image को grow करने में आपको ultimate फायदा होगा next है आप एक चीज़ देखिए कि आप किस field में जाना चाते हैं किस जैसा बनना चाते हैं कितना शांत, कितना responsible और कितना dedicated बनना चाते हैं किस के जैसा बनना चाते हैं वैसे role models को decide कीजिए और अपने role model के साथ समय बिताइए अब आप कहोगे, सर मेरा role model तो आज इस दुनिया में ही नहीं, मैं उसके साथ कैसे समय बिता सकता हूँ तो अपने role models के साथ समय बिताइए आप role model के साथ समय बिताने के बहुत से तरीके हैं समझ सकता हूँ कि आपका रोल मॉटरों के पास हो सकता है जहां, शम्में ना हो, कि वो आपको शम्मे दे, लेकिन यदि आप उसके लिखी हुई किताबे पढ़ते हैं, आप उसका इंटर्वीव ले रहे हैं, आपकी state of mind, उसका state of mind एक level पे होता है, और उस वज़े से आप उसी की तरह सोचने लगते हैं, दूसरा, आप उसके वीडियोज देखे, आज YouTube पे हम भी आप तक पहुंचे हैं, यदि आप मुझे ही follow करना चाहते हैं, तो आप मेरी YouTube पर जाकर के व बनाते आएंगे, तीसरा है, आपके role models के दोवारा दिये गए phase और courts को अपने जीवन में implement करने की कोशिस कीजिए, कोशिस कीजिए कि जो उन्होंने कहा था, उसको मैं अपने उपर लागू करके देखूँ, try easy, आप एक हफ़ता try करके देखिए, आपकी जिंदिकी में एक ultimate relief मिलेगा, आप पूरी तरह से अपने आपको उस role model की तरह बनाते चले जाओगे और आपके self image उसी तरह बनती चली जाएगी, नेक्से कुछ ऐसे विसेज काम कीजिए, जिनसे आपको एक ultimate relief मिले, आप socially और bounded हो अपने आप से प्यार करने के लिए, तक आप किसी और के भी का मास को, अमूमन लोग पैसे कमा लेते हैं, एक अच्छी reputation कमा लेते हैं, लेकिन वो किसी के काम नहीं आते, तो उनको अंदर से उनकी self image ये कहती है, कि येर मैं किसके काम आया, मैं किसी के लायक नहीं हूँ, इसलिए किसी ने किसी की काम आईए, अपने आपको इस लायक बना ये routine, एक system बनाए, एक आदा घंटा, एक घंटा में उस बच्चे को दूगा ही दूगा, contribute कीजिए society में, आप किसी पशू के लिए कुछ कर सकते हो, पक्षियों के लिए पानी, दाना रख सकते हो, किसी पशू को कुछ खाना दे सकते हो, गौशाला में जाए, वर्धासरम म आपको और पहतरी self image देगा, आप socially और emotionally अपने आपको strong बना पाओगे, balance बना पाओगे, इसके लावा है कि आप अपने आपके साथ में visualize कीजिए, शुबह और शाम अपने आपको अपने dream project के साथ में visualize कीजिए, जब आप visualize करते हो, तो आप emotionally और वो feelings अपने अंदर create करते ह जैसा कि आप उस situation को जी रहे हो, और जब आप emotionally उस चीज़ को feel करते हो, तो वो data, वो file आपके subconscious mind में feed होने लगती है, और आपका subconscious mind जब receive कर लेता है किसी file को, तो उसके लिए आपके अंदर एक motivation create करके रखता है, और आप अपने goal की तरफ बढ़ते रहेंगे, और यदि करें, वो visualization आपके goal को नजदीक लाएगा, आपकी self image को grow करेगा, और आपके अंदर एक बहतरी confidence बरेगा, दोस्तो यदि आप इन चीज़ों को implement करोगे, तो ना किवला self image को grow कर पाऊगे, बलकि आप अपने जीवन को एक कारत्मक रूप देते हुए, अपने लिए और अपन के लिए create करके दूँगा, और आपको ये वीडियो कैसा लगा, मुझे comments में जरूर बताएं, और अपने जीवन को और भेतर, और शक्षम, और शम्रद बनाते जाएं, सबसे पहले thank you, आपका यहां तक बने रहने के लिए, और hopefully आपने इस channel को subscribe कर लिया होगा, जो नए हैं वो subscribe कर लें, और इस वीडियो को आप अगर अच्छा लगता है, तो आप share भी कर सकते हैं, मिलते हैं जल्दी ही नए वीडियो के साथ में, नए टोपी के साथ, जै हिंद, जै भारत, आपका दिन शुभ रहे कि जोगता हैюemen के लिए, और हुआने के लिया हैं दो नए, और ही वीडियो के लिएकशता हैं, जै वो팅 रहे ऑगता हैं, जै हुआणे वगता हैं